हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने गौरव मिगलानी। इस वीडियो में हम एक केस डिस्कस करने जा रहे हैं जो Consumer Protection को लेकर ही है। मनोज चिप्स का पैकेट लेने के लिए शॉप पे जाता है। जब उसने चिप्स का पैकेट खरीदा तो उसने देखा कि चिप्स के पैकेट्स के ऊपर जो चिप्स के कंपोनेंट होते हैं, चिप्स में क्या-क्या एलिमेंट मिक्स किए गए हैं, वो एलिमेंट्स पैकेट पे साफ-साफ नजर में नहीं आ रहे थे। कभी-कभी हमारे साथ भी होता है, हम प्रोडक्ट खरीदने के लिए गए, प्रोडक्ट काफी टाइम से शॉप में रखा हुआ है तो उसके ऊपर जो लिखा हुआ होता है वो मिट जाता है, साफ हो जाता है, तो डेफिनेटली हम वो पढ़ ही नहीं पाते कि उसमें है क्या-क्या। वही मनोज के साथ हुआ। चिप्स का पैकेट खरीदा तो चिप्स के पैकेट के ऊपर जो कंटेंट का लेबल था वो लेबल साफ हो चुका था, उसको दिख ही नहीं रहा था कि कंपोनेंट चिप्स में क्या-क्या है। तो मनोज ने क्या किया, इसकी कंप्लेन कंपनी को की। कंपनी ने उसको एक लेटर भेजा, लेटर में मनोज से माफी मांगी, प्लस ये भी बोला कि जो भी पैकेट बिना दिखने वाले हैं, मतलब जिनके ऊपर वो कंपोनेंट दिखना बंद हो चुका है, हम वो सारे के सारे पैकेट मार्केट में से उठा लेंगे, या हो सकता है कि उठा भी लिए हों, उठाने के बाद ही उसको लेटर लिखा हो। तो कंपनी ने उसको बोला है कि हमने वो पैकेट्स मार्केट में से उठा लिए हैं, मतलब जिसके ऊपर लेबल दिख नहीं रहा है, कंपोनेंट जिस पे दिख नहीं रहे हैं, हमने वो पैकेट मार्केट से उठा लिए हैं। प्लस उसको ये भी बोला कि अब हम दोबारा से नए पैकेट मार्केट में अवेलेबल करा रहे हैं जो बिल्कुल दिखने वाले होंगे, जिनके ऊपर कंपोनेंट आसानी से देखा जा सकेगा। तो हमको क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है कि मनुज ने अपने कौन से राइट का प्रयोग किया है, कौन सा अधिकार ऐसा है जो मनुज एक्सरसाइज में लेकर आया है। सिंपल सी बात है, हमने Consumer Protection एक्ट 1986 में स्टडी किया है कि एक कंज्यूमर के काफी सारे राइट्स होते हैं, उसमें से जो चौथा राइट होता है, चौथा अधिकार होता है, वो होता है सुनवाई का अधिकार, राइट टू बी हियर्ड। मतलब अगर आप किसी प्रोडक्ट या सर्विस की वजह से सेटिस्फाई नहीं हो तो आप उसकी कंप्लेन कर सकते हो, शिकायत कर सकते हो। तो यहां पर मनोज ने सुनवाई का अधिकार ये प्रयोग किया है, राइट टू बी हियर्ड, या ये भी कह सकते हैं कि उसने कंप्लेन करने का अधिकार प्रयोग किया है।